Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe.
Toronto में तेज़ हवाओं और हल्की बारिश का इम्कान। एनवायरनमेंट कनाडा की जानिब से खुसूसी बयान जारी कर दिया गया। बारिशों का सिलसिला इस वीकेंड पर जारी रहेगा। कनाडा में फार्मूला वन रेस एक बार फिर मुलतवी। ये मुसलसल दूसरा साल है जब इस रेस को मुलतवी किया गया है। अब ये रेस तुर्की में होगी। कनाडा भर में कोरोना के वार तेज़ी से जारी। मरीजों की मजमूई तादाद बारह लाख ग्यारह हज़ार तिरासी तक जा पहुंची, जबकि हलाकतें चौबीस हज़ार एक सौ उनहत्तर हो गईं। कोरोना वायरस से अमेरिका की पहली हंगामी इमदाद भारत पहुंच गई। अमरीकी इमदाद में चार सौ से ज़्यादा ऑक्सीजन सिलेंडर्स और दीगर तिबी सामान शामिल हैं। बरतानिया का भारत को तीन मोबाइल ऑक्सीजन फैक्ट्रियां देने का ऐलान। अमेरिका की अपने शहरियों को जल्द भारत छोड़ने की हिदायत। अमेरिका की जानिब से भारत के लिए नई ट्रैवल एडवाइजरी जारी। शहरियों का भारत का सफ़र ना करने की भी हिदायत की गई। इसराइल में यहूदियों की मजहबी तकरीब में धक्कम पेल से चवालीस अफराद कुचल कर हलाक, पचास से ज़ायद ज़ख्मी हैं। हलाकतों में इजाफे का खदशा ज़ाहिर किया जा रहा है। करीना ने वैक्सीन की अहमियत बताने के लिए टॉम एंड जेरी का सहारा ले लिया। करीना कपूर ने टॉम एंड जेरी कार्टून का एडिट करदा क्लिप शेयर किया। बंदूक पकड़े टॉम को कोरोना वायरस दिखाया गया है। सारा अली खान ने सेल्फी लेने वाले मद्दा को झाड़ पिला दी। सारा अली खान मद्दा की जानिब से सेल्फी लेने पर गुस्से में आ गईं। कोरोना वबा के पेश नज़र समाजी फासला रखने का सबक सिखा दिया। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ।
ग्रीनिश हैंड सैनिटाइजर ना ऑयली ना स्टिकी ना बदबू और मुकम्मल अब्जॉर्प्शन और हाथ नरम, मुलायम और साफ। आज ही अपनी करीबी फार्मेसी से ख़रीदें या हमारी वेबसाइट पर ऑर्डर करें। www.greenish.com।
एनवायरनमेंट कनाडा के मुताबिक टोरंटो में हल्की बारिश, तेज़ हवाएं चलने का इम्कान है। शहर में सत्तर से अस्सी किलो फ़ी घंटे की रफ्तार से तेज़ हवाएं चलेंगी, जबकि ये सिलसिला जुम्मे के शाम तक जारी रहेगा। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
एनवायरनमेंट कनाडा की जानिब से टोरंटो और जीटीए के लिए खुसूसी मौसमी बयान जारी किया गया है। एनवायरनमेंट कनाडा के मुताबिक शहर में हल्की बारिश, तेज़ हवाएं चलने का इम्कान है। शहर में सत्तर से अस्सी किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से तेज़ हवाएं चलेंगी, जबकि ये सिलसिला जुमे के शाम तक जारी रहेगा। वफाकी मौसमी एजेंसी की जानिब से कहा गया है, तेज़ हवाओं से कमज़ोर इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुँच सकता है। कई मकामात पर दरख्त उखड़ सकते हैं और बाज़ मकामात पर बिजली की फराहमी मुअत्तल होने का भी खदशा है।
एनवायरनमेंट कनाडा की जानिब से कहा गया है, बारिश का सिलसिला इस वीकेंड पर भी जारी रहेगा। हफ्ते के रोज़ बारिश का भी इम्कान है, जबकि सूरज भी अपने रंग दिखाएगा और ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 11 डिग्री सेंटीग्रेड तक जा सकता है। इतवार के रोज़ बारिश के साथ शहर का कम से कम दर्जा हरारत 9 जबकि ज़्यादा से ज़्यादा 18 डिग्री सेंटीग्रेड रहेगा।
कनाडा के शहर मॉन्ट्रियल में होने वाले फार्मूला वन रेस मुलतवी को कोविड 19 की सूरत हाल की वजह से मुलतवी कर दिया गया। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में।
कनाडा में इस साल होने वाली फार्मूला वन रेस एक बार फिर मुलतवी कर दी गई। कनाडा के शहर मॉन्ट्रियल में होने वाली फार्मूला वन रेस मुलतवी को कोविड 19 की सूरत हाल की वजह से किया गया। ये मुसलसल दूसरा साल है जब इस रेस को मुलतवी किया गया है। मुंतज़मीन का कहना था कि आलमी सफरी पाबंदियों के बायस कनाडा में पंद्रह दिन का क्वारंटाइन ज़रूरी है, इसलिए रेस का इनेकाद मुमकिन नहीं हो सका, जिसका उन्हें अफसोस है। फार्मूला वन के सदर ने तस्दीक करते हुए कहा कि अब ये रेस तुर्की में होंगी। तुर्की गुज़िश्ता सीज़न के बाद 2021 में एक और अजीम शान रेस की मेज़बानी के लिए तैयार है।
स्कारब्रो में हुकूमत की तरफ से ऐलान करदा वैक्सीनेशन शुरू कर दी गई है। हुकूमत ने ऐलान किया था कि अब 18 साल और उससे ज़ायद उम्र के लोगों को वैक्सीन दी जाएगी। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा भर में कोरोना के वार तेज़ी से जारी। मुल्क भर में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद बारह लाख से तजावुज़ कर गई। कनाडा भर में कोरोना के मरीजों की मजमूई तादाद बारह लाख ग्यारह हज़ार तिरासी तक जा पहुंची है, जबकि हलाकतें चौबीस हज़ार एक सौ उनहत्तर हो गईं, जबकि ग्यारह लाख तीन हज़ार चार सौ बासठ अफराद सेहतयाब हो चुके हैं। ऑन्टेरियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासर होने वालों की तादाद चार लाख उनसठ हज़ार चार सौ सतहत्तर तक जा पहुंची है, जबकि हलाकतों की तादाद आठ हज़ार उनतीस है। स्कारब्रो में हुकूमत की तरफ से ऐलान करदा वैक्सीनेशन शुरू कर दी गई है। हुकूमत ने ऐलान किया था कि अब 18 साल और उससे ज़ायद उम्र के लोगों को वैक्सीन दी जाएगी। इस ऐलान के बाद जुमेरात को वैक्सीन देने वाले क्लिनिक्स के सामने शहरियों की लंबी कतारें देखने में आईं। यह वैक्सीनेशन पहले आइए पहले पाइए की बुनियाद पर की जा रही है, जिसकी रजिस्ट्रेशन पहले ही मुकम्मल कर दी गई है। कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज़्यादा हलाकतें क्यूबैक सूबे में हुई हैं, जहां कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद तीन लाख अड़तालीस हज़ार सात सौ बत्तीस है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस होने वाली हलाकतों की तादाद दस हज़ार नौ सौ तेरह तक पहुँच चुकी है। कैनेडियन सूबे अल्बर्टा में एक लाख अट्ठासी हज़ार सात सौ सतासी अफराद कोरोना वायरस से मुतासर हुए हैं, जबकि दो हज़ार पिछहत्तर अफराद हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में एक लाख अट्ठाईस हज़ार सात सौ बयालीस अफराद कोरोना वायरस से मुतासर हुए हैं, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद एक हज़ार पाँच सौ सतहत्तर है।
अमरीका की कोरोना वायरस की पहली हंगामी इमदाद भारत पहुंचा दी गई। बरतानिया ने भारत को तीन मोबाइल ऑक्सीजन फैक्ट्रियां देने का ऐलान किया है, जबकि रूस की भेजी गई तिब्बी इमदाद भी नई दिल्ली पहुंच गई। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
अमरीका की कोरोना वायरस की पहली हंगामी इमदाद भारत पहुंचा दी गई। खबर एजेंसी के मुताबिक अमरीकी इमदाद में 400 से ज़ायद ऑक्सीजन सिलेंडर्स और दीगर तिब्बी सामान शामिल हैं। इसके अलावा अमरीका की जानिब से इमदाद में कोरोना वायरस में फौरी नताइज देने वाली तकरीबन 10 लाख टेस्ट किट्स भी दी गई हैं। दूसरी जानिब बरतानिया ने भारत को तीन मोबाइल ऑक्सीजन फैक्ट्रियाँ देने का ऐलान किया है, जबकि रूस की भेजी गई तिब्बी इमदाद भी नई दिल्ली पहुँच गई। वाज़ेह रहे कि भारत में हर गुजरते दिन के साथ कोरोना वायरस की हलाकत खेज़ी बढ़ने लगी। एक रोज़ में तीन लाख अस्सी हज़ार मरीज सामने आए, तीन हज़ार छः सौ जान से गए। मुख्तलिफ रियासतों में एम्बुलेंसों की कमी ने लोगों को लाशें कंधों पर उठाकर शमशान घाट तक लाने पर मजबूर कर दिया।
अमरीका की जानिब से भारत में कोरोना वायरस की ताज़ा सूरत हाल के पेश नज़र अपने शहरियों को जल्द अज जल्द भारत छोड़ने की हिदायत की गई है। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
अमरीका की जानिब से भारत में कोरोना वायरस की ताज़ा सूरत हाल के पेश नज़र अपने शहरियों को जल्द अज जल्द भारत छोड़ने की हिदायत की गई है। आलमी वबा कोरोना वायरस की बिगड़ती सूरत हाल के पेश नज़र अमरीका की जानिब से भारत के लिए नई ट्रैवल एडवाइजरी जारी की गई है। भारत में कोरोना के सबब हर तरफ खौफ के साए हैं। भारतीय मीडिया के मुताबिक अमरीका की जानिब से जारी की गई नई ट्रैवल एडवाइजरी में अपने शहरियों को जल्द भारत छोड़ने और वापस अमरीका पहुंचने की हिदायत की गई है। भारतीय मीडिया के मुताबिक अमरीका की जानिब से अपने शहरियों को भारत का सफ़र न करने का भी कहा गया है।
इसराइल में यहूदियों की मजहबी त्यौहार की मुनासबत से एक मारूफ आर्थोडॉक्स स्कॉलर के सालाना प्रोग्राम में भगदड़ मच गई, जिसके बायस चवालीस अफराद कुचल कर हलाक हो गए। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
इसराइल में यहूदियों की मजहबी त्यौहार की मुनासबत से एक मारूफ आर्थोडॉक्स स्कॉलर के सालाना प्रोग्राम में भगदड़ मच गई, जिसके बायस चवालीस अफराद कुचल कर हलाक हो गए। आलमी खबर रसां इदारे के मुताबिक इसराइल के इलाके जबरुल जरमक में वाक़ दूसरी सदी के मकबूल रबी शमौन बार योहाई के मकबरे में यहूदियों के मजहबी त्यौहार लग बाउमर की मुनासबत से एक तकरीब जारी थी, जिसमें नहायत कदामत पसंद और मारूफ स्कॉलर तकरीर कर रहे थे। तकरीब के दौरान भगदड़ मच गई, जिससे चवालीस अफराद कुचल कर हलाक हो गए, जबकि पचास से ज़ायद ज़ख्मी हैं। ज़ख्मियों में से नौ की हालत तशवीशनाक होने के बायस हलाकतों में इजाफे का खदशा ज़ाहिर किया जा रहा है। सोशल मीडिया पर वायरल होने वाली वीडियोस में देखा जा सकता है कि मकबरे में दाखिल होने के लिए लंबी कतारें बेहंगम अंदाज से लगी हुई हैं और हर कोई सबसे पहले अंदर दाखिल होने की कोशिश कर रहा है। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने मकबरे में धक्कम पेल से होने वाली हलाकतों को बड़ी तबाही करार देते हुए कहा कि अस्पताल में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। हम सब ज़ख्मियों की सेहतयाबी के लिए दुआगो हैं। वाज़ेह रहे कि इसराइल में कोरोना वैक्सीनेशन मुकम्मल कर ली गई है, जिसके बाद तमाम एस ओ पीज़ को ख़त्म कर दिया गया है और इसी वजह से तकरीब में हज़ारों अफराद शरीक थे।
आलमी वबा कोरोना वायरस के सबब दुनिया में पंद्रह करोड़ ग्यारह लाख पाँच हज़ार से ज़्यादा अफराद मुतासर और इकतीस लाख उनासी हज़ार दो सौ तिहत्तर अफराद हलाक हो चुके हैं। दुनिया भर में कोरोना से सेहतयाब होने वालों की तादाद बारह करोड़ पचासी लाख से ज़ायद और फ़आल केसेस की तादाद एक करोड़ अट्ठासी लाख से ज़ायद है। अमरीका में कोरोना से मरने वालों की कुल तादाद पाँच लाख नवासी हज़ार दो सौ सात तक पहुँच गई है, जबकि तीन करोड़ तीस लाख अड़सठ मुतासर हैं। भारत में कोरोना से मुतासर अफराद की तादाद एक करोड़ सतासी लाख चौवन हज़ार से ज़ायद है और दो लाख आठ हज़ार तीन सौ तेरह अफराद जान की बाजी हार चुके हैं। ब्राज़ील में कोरोना से मुतासर अफराद की तादाद एक करोड़ पैंतालीस लाख बानवे हज़ार से ज़ायद हो गई है और चार लाख से ज़ायद अफराद हलाक हो चुके हैं। फ्रांस में पचपन लाख बानवे हज़ार से ज़ायद अफराद मुतासर और एक लाख चार हज़ार दो सौ चौबीस अफराद जान की बाजी हार चुके हैं। रूस में सैंतालीस लाख छियानवे हज़ार से ज़ायद अफराद कोरोना वायरस से मुतासर हो चुके हैं और अमवात की मजमूई तादाद एक लाख नौ हज़ार सात सौ इकतीस है। बरतानिया में चवालीस लाख चौदह हज़ार से ज़ायद अफराद कोरोना से मुतासर हैं और एक लाख सत्ताईस हज़ार पाँच सौ दो अमवात हो चुकी हैं।
बॉलीवुड अदाकारा करीना कपूर ने अपने बेटे तैमूर अली खान को कोरोना वैक्सीन की अहमियत बताने के लिए टॉम एंड जेरी कार्टून का सहारा ले लिया। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
बॉलीवुड अदाकारा करीना कपूर ने अपने बेटे तैमूर अली खान को कोरोना वैक्सीन की अहमियत बताने के लिए टॉम एंड जेरी कार्टून का सहारा ले लिया। Instagram पोस्ट में करीना कपूर ने टॉम एंड जेरी कार्टून का एडिट करदा क्लिप शेयर किया, जिसमें बंदूक पकड़े टॉम को कोरोना वायरस दिखाया गया है और जब वो जेरी यानी मदाफती निज़ाम पर हमला करने की कोशिश करता है तो वैक्सीन की पहली डोज और फिर दूसरी डोज की सूरत में मजीद ताकतवर जेरी सामने आ जाता है, जिसे देखकर टॉम यानी कोरोना वायरस घबरा कर भाग जाता है। अदाकारा का कहना था कि जो कुछ हो रहा है उसे बच्चे भी महसूस कर रहे हैं और वो परेशान हैं। मैं और सैफ अपने बेटे तैमूर को इसके ज़रिए वैक्सीन की अहमियत और ज़रूरत से आगाह करने की कोशिश कर रहे हैं और बता रहे हैं कि सब वैक्सीन क्यों लगवा रहे हैं। उनका मजीद कहना था कि मौजूदा सूरत हाल में हमें सब्र से काम लेने की ज़रूरत है और हमें कोरोना के ख़िलाफ़ नबर्द आज़मा तमाम अफराद की मदद करनी चाहिए। बराए मेहरबानी अपने नाम वैक्सीनेशन के लिए रजिस्टर्ड करवाएं और बारी का इंतज़ार करें।
बॉलीवुड अदाकारा सारा अली खान ने उनके साथ सेल्फी लेने वाले मद्दाह को झाड़ पिला दी। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
बॉलीवुड अदाकारा सारा अली खान ने उनके साथ सेल्फी लेने वाले मद्दाह को झाड़ पिला दी। अदाकारा सैफ अली खान और अमृता सिंह की बेटी सारा अली खान बॉलीवुड की चुलबुली अदाकारा हैं। सारा ने अभी महज चार फिल्मों में ही काम किया है, लेकिन अपनी अदाकारी से लाखों लोगों को अपना मद्दाह बना लिया है। हाल ही में सारा अली खान अपनी वालदा अमृता सिंह और भाई इब्राहिम अली खान के हमरा मुंबई एयरपोर्ट पहुंची। रिपोर्ट्स के मुताबिक ये तीनों मालदीव से वापस मुंबई आए हैं। खैर, जिस चीज़ ने एयरपोर्ट पर सबकी तवज्जो खींची वो ये कि सारा अली खान मद्दाह की जानिब से सेल्फी लेने पर गुस्से में आ गईं। भारतीय मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जब सारा मुंबई एयरपोर्ट से बाहर आ रही थी तो एक मद्दाह उनके साथ साथ चलने लगा मद्दाह सारा के साथ सेल्फी लेना चाहता था और इस मौके पर उसने अपने चेहरे से मास्क भी हटा दिया था। मद्दाह की जानिब से मास्क उतारने के अमल ने सारा को गुस्सा दिला दिया और अदाकारा ने वहीं उसे झाड़ पिलाते हुए उसे कोरोना वबा के पेश नज़र समाजी फासला रखने का सबक सिखा दिया।
TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe.